श्वागतिक पर फिर से आप सभी का RKR Study Seated Point YouTube चैनल पी जैसा कि आप सभी को पहले से ही पता है कि इस चैनल के मादिम से आपको Seated, State, Bear और DL, AjS एक्जामों की तैयारी करवाई जाती है तो इसी सबसे जुड़े इस चैनल के मादिम से यानी RKR Study Seated Point YouTube चैनल के मादिम से मैं राजन कुमार रोशन आप सभी को एक बहतरीन टॉपिक के बारे में दिन करौँगा जो की बहुत ही महत्पुर्ण है जिसका नाम है मानसिक विकास अंग्रेजी में से Mental Development कहते हैं इसी के ब बाल विकास के कितने आयाम होते हैं मानसिक विकास जो हमारा होता है वह बाल विकास के आयाम के अंतरगत ही आता है जैसे कि बाल विकास के बहुत सारे आयाम होते हैं सारिक हैं मानसिक विकास हैं नैतिक विकास हैं आगे की बात करें तो समवेगात्मक विकास हैं भासाई वि इस तरह के आप पाएंगे कि बाल विकास के बहुत शारे आयाम होते हैं इसी में से एक हमारा आयाम मानसिक विकास भी होता है जिसे एंग्लेजी में mental development कहते हैं तो आज के इस वीडियो में आप मानसिक विकास के बारे में ही अध्यन करेंगे इसके बाद वले वीडियो में आपको सिर्फ मानसिक विखास के बारे में आज मैं बताऊंगा, तो चलिए अच्छे से देखेगा, आपको कोई भी चीजे समझ में नहीं आएगी, तो फिर आप कमेंट से पूछ लिजेगा, वैसे आपको किसी प्रकार की कोई शिमश्या नहीं रहेगी, तो मानसिक विखास मेंटर डेवलपमेंट क्या होता है, ये मानसिक विखास हमारा क्या होता है, तो देखें, मानसिक विखास का सीधा संदर्व, सीधा संबंध हमारा समवेदना या फिर ग्यान से होता है, आप इसको हमेशा एक ही बात को आप याद लखेंगे कि जहां कहीं भी मानसिक विकास की चर्चा हो तो उसका संबंध हमारा समवेदना से या फिर ग्यान से होता है आप खुद से भी अपना नोट्स यहां पर क्रियेट कर सकते हैं विडियो को देख देख करके पहुँच करके देखिए और जहां पर जो इंपोटेंट बाते लगे आप अपने नोट्राण भी करते चलेंगे तो मानसिक विकास का संबंध किसे रहेगा बालक की समवेदना से रहेगा उसके ग्यान से होता है और मानसिक विकास यानि कि समवेदना या फिर ग्यान यही होता है हमारा पहले सीडी है मानसिक विकास को समवेदना या फिर ग्यान को मानसिक विकास की पहले सीडी माना जाता है और मानसिक विकास हमारा कहां से होता है तो यह हमारा मस्तिस्क के द्वारा किया जाता है जो जितने भी हम समवेदना की काम करते हैं या फिर ग्यान अरजित करने का काम करते हैं तो हम अपने मस्तिस्क के द्वारा मस्तिस्क की सहायता से ही करते हैं तो मानसिक विकास के लिए यह हमारा मस्तिस्क सबसे जयादा एक्टिव रहता है तो समवेदना या फिर ज्यान यह मांसिक विखासा की पहली प्रखैस की हमारे जेम्स ट्रेवर एक उग्यानिक उन्होंने बता कर दाता है जेम्स ड्रेवर की आप इस परिवासा को चाहें तो याद करके रख सकते हैं यहाप के लिए महत्वपुर्ण होंगे कि जेम्स ड्रेवर क्या कहते हैं कि बालक के जनम से परिपवकता तकी मांसिक छमता जो होती है या फिर मांसिक काड़ियों के उतर उत्तर परकट करने की जो संगठन करने की जो प्रिक्रिया होती है वही हमारा मानसिक विकास कहलाता है तो जेम्स डिरेवर के अनुशार आप मानसिक विकास की प्रिभासा को भी याद रख सकते हैं आपके लिए यह महतपुर्ण है ठीक है आगे हम बात करते हैं मानसिक विकास के अपने आप करने की छमता है उसके चिंतन करने की छमता है उसे किसी भी टॉपिक पे तर्क करने की छमता इत्यादी का विकास होता है और यह सारे चीज जो होती है वो मानसिक विकास के अभी व्यक्ति होती है यानि शमवेदना ग्यान पर्त्यक्षिकरन जिग्यासा अनुकरन चिंतन तर्क इत्यादी के रूप में हम मानसिक विकास की अविव्यक्ति कर सकते यानि मानसिक विकास में मनुस्य के अंदर बालक के अंदर इन सारे प्रक्रियों का हमेशा क्रिया सीर लहता है इन सारे प्रक्रिया मनुस्य के मस्तिस्क में और मानसिक विकास का संदर भी इसी से होता है कि बालक में इस तरह की प्रक्रियाओं का विकास किया जाए जिसमें कौनकों से आएंगे प्रमक रूप से तो जैसे समवेधना है ग्यान है प्रत्यक्षी खड़न है जिग्यासा है अ हम कह सकते हैं कि बालक अपने मस्तिस का यहाँ पर सुदुपयोग कर रहा है, मानसिक छमता का प्रयोग कर रहा है, जो उन्होंने मानसिक विकास के द्रम्यान सिखा था, अब हम बात करते हैं कि मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कौन को उनसे काड़क होते हैं, कुछ प अनवानसिक्ता और दूसरा आता है वातावरन देख अनवानसिक्ता में क्या होता है कि जो हम अपने माता पिता के गुन जो होते हैं वो बच्चों में पीडी दर पीडी जाती रहती है यह चीजे अनवानसिक्ता कहलाती है और इसमें क्या देखा जाता है कि माता पिता का गु बुद्धी के होते हैं तो उनके बच्चे भी प्ड़ाया मंदवुद्धी के होते हैं तो आपने क्या देखा कि उसके मानसिक विकास को इन्हों प्रभावित किया कौन तो अनिवनसिकता ने चुकि ये माता-पिता के कारण बच्चे में ये चीजे हो रही है तो यह हैड़ेडीटी दर्सारी है और हैड़ेडीटी इस तरह से हमारे मानसिक विखास को बालक के मानसिक विखास को प्रभावित करते हैं और दूसरा जो कारक है हुआ है वातावर्ण वातावर्ण में अने को प्रकार के कारक आते हैं जैसे हम बात कर लें पोशन, कहता है ने कि हम अच्छा खाएंगे तो अच्छा सोचेंगे, अच्छा खाएंगे फिर अच्छा बोलेंगे, जैसा रहन वो इससा सहन होता है जैसे जितना अच्छा चीज़े हम खाएंगे उतनी अच्छी बाते हम बोलेंगे, ऐसा बोला जता है हमारे आ मानसिक विक सखोय याने उसके मस्तिस का विक सखोय को प्रभावित रहाएगा है'। दूसरा कारक है हमारा दिन चडिया कि कब कितने घंटे शोना है कितने घंटे विश्राम करना है चुकि मस्तिसक को विश्राम की जरूरत होती है अगर हमारा दिमाग ठक जाए किसी काम को करते करते तो हम अपने दिन चडिया में इस तरह की चीजों को शामिल करेंगे कि मुझे इतने से इतने घंटे तक मस्तिस्क को अराम देना है क्या है कि मानसिक किडियां बहुत ही एक जटिल किडिया होती है और इसमें हमारा मस्तिस्क बहुत ज़्यादा ठकता है तो उसके लिए एक दिन चडिया बनाई जाती है टाइम टेवल बनाए जाता है कि कब विश्राम करना है कब हमें निंद लेना है ठीक है तो ये भी जरूरी होती है अगर इस तरह की चीज़े अगर किसी बालक को नहीं मिल पाती है तो आप पाएंगे कि बालक चिरचीरा शोभाब का हो जाएगा उसके मानसिक विखास वहाँ पर डैमेज होता है वो चीजों को सोचने और समझने की चमता को दिरे-दिरे खोने लगता है इसलिए मानसिक विखास को प्रभावित करना है कौन-कौन से चीज़े तो हमारा दान दिन चाड़िया और निंदरा और विश्राम भी मानसिक विखास को प्रभावित करता है और मानसिक विखास अच्छे ढंग से हो इसके लिए इन सा फिल होगा, वहाँ पर अनुबब होगा, वह अपने आपको महतों को समझेगा, तो बालक को आप जो भी चीजे कहिएगा, वह अच्छे से समझेगा, करेगा आपकी बातों को मानेगा, वही किसी बालक को बेवज़ा आप उसको ढरते रही ए हमेशा उसे चिरचिरापन जैसा व्यवार को करते रहिएगा तो बालक के ये बाते उसके मस्तिस्क पर असर डालती है उसके मांसिक संतुलन को विगारती है इसलिए का आगया कि प्लेयम घिरना इडिश्या ये सारे चीजे भी है जो हमारे संबेग होते हैं, इमोशन होते हैं, ये भी बालक के मानसिक विखास को कहीं न कहीं परभावित करते हैं, और भी परभावित करने वाले कारक की बात करें, तो हमारा खेल और व्यायाम, ठीक है, बहुत से ऐसे व्यायाम होते हैं, जो मस्तिस्क को सुचारो रूप से चलाने के लिए हमारे दिमाग को तेज बनाने के लिए किया जाता है, तो वययाम अगर नियमित रूप से बच्चे करेंगे, नियमित रूप से बच्चे अगर खेलेंगे, तो खेल के दर्म्यान भी बहुत सारे वययाम होते हैं, जैसे कि माइंड वाले गेम होते हैं, जैसे सत मस्तिस्क का विकास के लिए यानि मानसिक विकास के लिए खेल और वयायाम भी बहुत जरूरी होता है अगर किसी बच्चे का ये इस तरह से मस्तिस्किये खेल को कड़ाएंगे किसी बच्चे को बारबारता पाईए कि उसका दिमाग दिरे दिरे और ज्यादा सारप होते जाए और अनवानसिक्ता में तो सिर्फ उनके माता-पिता के कुन ही प्रवावित करते हैं, जो मैंने आपको पहले बता ही दिया है, तो बस इनी सारे कुछ points सब हैं, जो बालक के मानसिक विकास को प्रवावित करते हैं, और बालक का मानसिक विकास कैसे होता है, क्या होता है मानसिक में किस चीज का विगास होता है इसको आपने बहुत ही कम समय में बहुत अच्छे धंक से समझाए मैं उम्मीद करूंगा कि आपको यह टोपिक बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपको यह आने वाले एक्जाम में उप्योगी भी रहेगा तो इसी तरह के और भी रोचक विडियो देखने के लिए आप बने रहेगा हमारे चानल के साथ चानल का नाम है आरक्यारेश्टरी सीटेट पॉइंट तो इस विडियो में इतना ही था फिर मिलते हैं आगले विडियो में नए टॉपिक के साथ अब तक लिए देखते रहे हमारे चानल स्टड़ी सीटेट पॉइंट को धन्यवाद है